बिस्मिल्य रिमानिय रहीं, अससलाम अलेकुम दोस्तों जाब सरी इस पाकिस्तान चैनल में खुश राम दे दोस्तों बारा सो पिलस जो आई थी पाकिस्तान टेस्टिंग सर्विस के जानीब से पुलिस आईटी डिपार्टमेट के अंदर सिंध पुलिस आईटी जॉब्स के अप्लाई किया था और अभी उन्होंने एप्लिकेशन स्टेटस की लिस्ट लगा दी है कुछ लोग वहां पे इन इलिजिबल हैं और कुछ वहां पे इलिजिबल हैं तो मेरी आप से रूकेस्ट्र अगर आप लोगों ने अभी तक अपनी लिस्ट पे नाम चेक नहीं किया तो इन्शाला इस वीडियो की मदद से आपको मैं तमाम तफसिलात की बारे में डिटेल बताऊंगो कि कौन-कौन सी जाब सी और किस तरह आप लोगों ने इसका अप्लाई किया था और अगर आपको कोई मसला आ जाए तो आप लोगों ने इसको किस तरह अपने इश्यू को रिजाल्व करवाना है तो बुझे भूट अधर कमेंट्सिज आ रहे हैं सुबा से अब तक्किर पर बोल रहे वीडियो बनाऊ तो इन्शाला मैं कोशिश करूँगा आपके लिए एक पूरी मुकंबल वीडियो बनाऊंगा जिस तरह मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप क्यों री फारं किस तरह फिल करेंगे तो दोस्तो जिन लोगों ने अप्लाई गया था इसके अंदर तो मैं आपको बताता चलूंगे 1200 प्ले स्नोकिर यहां थी कंप्यूटर आपरेटर की और ड़ाटरी आपरेटर की तो दोस्तो इसके अंदर उन्होंने अपी सबसे पहले लगा दिए भी मैं आपको बताता हूं कि आप लोगों ने लिस्ट में अप्रा नाम किस तरह चेक करना है और इन इलीजिबल का मतलब क्या है और इलीजिबल का मतलब क्या है तो दोस्तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे आप से क्रूकेस्ट अगर आप चैनल अपने ह आपके हो जाएगी अगर आप लोग इस बुक को भाई करना चाते हैं जो अचसे त्यारी करना चाते है तो अब हम आ जाते हैं पाकिस्तान टेस्टिंग सर्विस की ऑफिशल इस पे पर तो यहां प्याने के बाद आपने सबसे पहले आना है eligible और ineligible list सबसे पहले तो आप जान लो कि इसका मतलब क्या है eligible का मतलब है acceptable candidate मतलब कि आप लोगों ने फारम भेजा PTS के थुरू आपने किसे जाप के लिए अपलाई किया और अगर आपका eligible लिखा हुआ आ जाए तो आपकी test 100% होगी क्योंकि आप eligible है अगर किसी बंदे का लिखा हुआ आ जाए ineligible ineligible लिखा हुआ जाए तो समझ जाएं कि आपको reject कर दिया गया है कोई reason की वज़ा से अभी reason क्या हो सकता है अभी काफी जादर लोग जो apply करते हैं उनको अभी तक यह इलमनी होता कि degree title क्या उन्होंने मांगा हुआ है उन्होंने experience क्या चीज़ मांगी है तो इसलिए दोस्तों में हर बार एक job upload करने के बाद अपने channel पे उसके बाद मैं आपको apply करने का तरीका भी बताता हूँ और आप से request करता हूँ कि please ये video आप पूरी देख लो अगर आप ये video पूरी नहीं देखोगे तो उसके बाद आपको इतना बड़ा last होगा जो लोगों को भी last हुआ है क्योंकि उन्होंने हमारी video पूरी वो देखते नहीं है वो कहते हैं बहुता हुश्यार है और बस ना किससे पूछना है तो दोस्तों ये जो फारम reject होता है ये होता है आपके ना पूछने की वज़ा से अगर मैंने कुछ आप से सीखा या आपने कुछ मुझे सिखा दिया इसके अंदर कोई उन्सान छोटा बड़ा नहीं हो जाता लेकिन ये है कि अगर आप एक गलती से नहीं सीखते है तो इससे बड़ा लास और कुछ नहीं होता तो अभी कोई परशान उनके ज़रूत नहीं इन्शाला अगर किसी का मसला भी आ गया है कोई इनलिजिबल है तो मैं कोशिश करूँगा नेक्स्ट एक पूरी वीडियो बनाऊँगा कि इसके अंदर हम पीटियस का क्यूरी फार्म फिल करेंगे उन्शाला मैं आपको तमाम दर्सेलाद बताऊँगा तो पहले आप लोगों ने करना ये जीसी आप सकोफिन करोगे तो यहाँ पर आपसा सकते हैं से इन्टर से इनकर करना विदाउट- ल॥ contain कर आ etern NEW करोगे तो हैं पर लिख़ाथा कि आपका नाम एलिजरल है या आपको इन्डीजरल किया गया अगर आपका वहां पर इस रिज़न की वजह से हमने रिज़क किया है उम्यत करोंगा दोस्तों वीडियो आपको कोई भी हल्प चाहिए तो आप लोगों की पूरी वीडियो बनाऊंगा और अगर आप इस बुक को बाय करना चाहते हो इस टेस्ट की मुकमल तहरी करना चाहते हो तो हमने दो और इस्लामियत पाकिसान इस्टेटी जी के और जहाब रिटेट के टॉप के लासे हम से क्यूज दी है जिससे आप त्यारी कर सकते हैं इस बुक का मंगवाने का सिंपल तरीका है जैस्ट आप लोगों ने 0302 डबल सेविन डबल सेविन जेरो सेविन इस नंबर पर कॉल करन हैं उम्मित करूं में आप लोगों पसंद आएगी दो में याद अल्ला हाफिज